और राची से इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है मंतुरी सत्यानंद भोगता एरपोर्ट पहुंचे हैं राइपोर के बजाए दिल्ली जाने की बात उन्होंने कही है सूत्रों के अवाले से बड़ी खबर आपको बता दें आरजेडी कोटे से मंतुरी है सत्यानंद भोगता राइपोर रवाना हो रहे हैं राची से बड़ी खबर एरपोर्ट पर सत्यानंद भोगता पहुंचे हैं राची एरपोर्ट पर राइपोर जाने वाले हैं भोगता सूत्रों के अवाले से बड़ी जानकारी आपको दे रहा हाला कि सत्यानंद भोगता ने कहा कि वो राइप जा रहा है दिल्ली तो को फाराइट भी है नहीं कितने लोग जा रहें आपके साथ में किसे मुलाकात जा रहे है राटिया ज्मोधास मिलने के लिए जारकंड सत्ताधारी दल के विधायक राइपूर में डेरा डाले हुए हैं कल ज्यम्म के उन्निस्ट विधायक और कांगरिस के बारव विधायकों के साथ कुल 31 लोग राइपूर पहुँचे जसमें प्रदेश कांगरिस सद्याक्ष राजेश ठाकूर और कांगरिस परभारे अविनाश पांडे भी शामिल हैं वहाई बात पार्टियों के विधायकों की करें तो जेमेम के 30 में से 19 विधायक की ही राइपूर पहुंचे हैं जबकि कांग्रेस के 18 में से 12 विधायक राइपूर में मौझूद हैं और बड़ी कबर आपको बता दे सत्यानंद भोगता एरपोर्ट पहुंचे हैं जैसा कि हम तस्वीरे दिखा रहे थे सत्यानंद भोगता आर्चेडी कोटे के मंत्री हैं वो एरपोर्ट पहुंचे हैं हाला कि मंत्री ने दिल्ली जाने की बात कही है लेकिन सूत्रों के हवाले से जो बड़ी जानकारी मिल रही है वो ये कि सत्यानंद भोगता राएपूर जा सकते हैं हमारे साथ संजे सिनहा जुड़े हैं संजे सत्यानंद भोगता दिल्ली जाने की बात कह रहे हैं राश्ट्री अद्रेक्ष मिलने जा रहे हैं वहीं सीम के भी दिल्ली जाने की खबर तो क्या ये माना जाए कि राएपूर के साथ ये दिल्ले में भी कुछ हल चल है? लेकिन कुछ भी कहने से मना किया है, लेकिन जुनियर देत का सही तरीके से पालन किया तो परदी पियादोंने। लेकिन बात यहां पर साफ है कि दोनों भी विधायक राएपूर के रवाना हो रहे हैं। जो में जनकारी मिली है और सुत्र ये भी बता रहे हैं कि अंदर में बकाईदा एयरपोर्ट पर चार्टर्ड बिमान लगा हुआ है और इसी बिमान से दोनों जाएंगे और उसी बिमान से कल कांगरिस कोटे के चारो मंत्री रामेतो राओ बन्ना गुपता बातर पत्रलेख औ और एक और मंत्री जो कांगरिस के हैं उस तभी लोग बाकवास रांसी लोटेंगे जी तो ये जनकारी है कि सिर्फ दो ही है एक चैटर्ट प्लेंड में और कोई भी जा रहा है इनके साथ फिलाल अभी दो है यहां पर जो दो की सोचना थी और दो लेकिन हाँ यह ज़ूर है कि आज सियम के जाने के लिए ख़वर मिली थी कि सियम भी आज रायफूर रखना हो सकते हैं लेकिन अभी तक हमें जानकारी मिली है कि सियम रायफूर नहीं जा रहे हूं पर चला है परदी पीयादो सत्यानंद भोक्टण आज अभी राइपूर्पूर्ण ने कहा था चलिए संजय हमारे साथ अविनाश जुड़ चुके है राइपूर्ण से उन से बात कर लेते हैं अविनाश अभी एरपोर्ट पर सत्यानंद भोगता और प्रदीप यादो यहां पर देखे हैं और ये कहा जा रहा है कि दिल ले जा रहा है लेकिन जो जानकारी है उसके मताबिक ये दोनो राइपूर की तरफ रुख कर रहे हैं क्या आप वहाँ पर इससे जुड़ी कोई जानकारी नहीं हमारे पास भी जो सूत्र है और हमारे जो सूत्र बता रहे हैं उसके मताबिक दोनों ही विधायक राइपूर आ रहे हैं अब ये देखना होगा कि जब हम बात कर रहे हैं इस वक्त अभी तक मुक्मंत्री आवाज पर कारकेड नहीं लगी है और जो जानकारी आ रहे थी उस जानकारी के अनुसार यही था कि मुक्मंत्री के साथ ही ये दोनों विधायक यहां आएंगे और अगर इसमें कहिंँ कोई तबदेली हुई है तो एक और विकल्ब बसता है वो ये विकल्ब है कि सबसे पहले यहां से जो दोनों विधायक हैं और दिल्ली जाने के बाद वहाँ से फिर सुबा रायपूर के लिए फ्लाइट है क्योंकि सीडे तोर पर राइपूर के लिए कोई फ्लाइट नहीं है इसलिए यह विकल्ब बचे हैं लेकिन फिर भी अभी जो जानकारी आ रही है उसके मुताबिक यह है कि मुक्कमंत्री के आवास पर कारकेज नहीं लगी है तोड़ा इंतजार करना होगा और अगले कुछ मि आप बढ़ सकती है थोड़ा इंतजार करना होगा थोड़ी नजर रखनी पड़ी गे एरपोर्ट पर हाँ यह संभावना है और इस संभावना के मद्दे नजर ही यह सारी चीज़े हो रही है चलिए अविनाश नजर बनाए रखिए आप रायपूर में क्या कुछ हल चल है उस पर और हमारे साथ संजय सिनहा भी जुड़े वी हैं संजय आप राची के एरपोर्ट पर अपना नजर बनाए रखिए हम लगातार आपसे जानकारी लेते रहेंगे फिलहाल के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और खबरें लगातार जारी हैं आप बने रहे हैं झाल